देखिए, संसार जो है ये एक युद्ध क्षेत्र है। आपका संघर्ष तभी शुरू हो जाता है जब आप पैदा होते हैं, यानी कि जन्म लेते हैं। और देखिए, दिन ब दिन जब आप जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ते जाती है और आप एक जो है उम्र की ऐसी दहलीज पर आ जाते हैं जैसे कि 18 प्लस, ठीक है, तो उसके बाद आपको नौकरी की चिंता होने लगती है कि अब नौकरी कैसे मिलेगी, क्योंकि घर वाले डांट रहे हैं कि बेटा अब जो है तुमको मैंने बहुत कुछ पढ़ा लिखा दिया, जो भी करना था मैंने कर दिया, अब तुम उस योग्य हो गए हो कि अब जो है कुछ एक नया ट्रैक पकड़ो जिससे तुम्हें कुछ आमदनी हो और तुम अपना खर्चा चला सको। तो उसके लिए फिर क्या होता है, आप जो है रणभूमि में कूदते हैं और युद्ध का मतलब यहाँ पे जो है एग्ज़ाम से है, ठीक है। तो फिर उसके बाद आप एग्जामिनेशन तैयारी करते हैं और वहाँ पे भी जो है आप सही दिशा निर्देश नहीं मिलने के कारण एग्ज़ाम में बार बार फेल होते रहते हैं। तो इसका एक उपाय ये है कि देखिए, मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, आप सबसे पहले अगर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसका सिलेबस डाउनलोड कीजिए, ठीक है। और सिलेबस डाउनलोड करने के बाद उसमें जो एक एक पॉइंट्स हैं, जैसे कि मान लीजिए आपने मैथमेटिक्स खोला तो उसमें पहले सिंप्लीफिकेशन लिखा है, तो सिंप्लीफिकेशन के पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और पिछले दस सालों का जो पेपर है उसको सॉल्व कीजिए। इससे आपका क्लियर हो जाएगा कि आप सिंप्लीफिकेशन के जो है पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं। तो ऐसे करके एक एक टॉपिक को डीपली पढ़िए और उससे संबंधित पिछले प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है उनको सॉल्व करते रहिए दस साल के, ठीक है। तो ये फार्मूला होता है एग्जाम क्रैक करने का। बहुत सारे बच्चे क्रैक कर चुके हैं, आपने कमेंट बॉक्स में देखा होगा कल परसों के। तो आप भी कीजिए, आप भी जो है एग्जामिनेशन क्रैक करने लगेंगे। देखिए, आज है पंद्रह मार्च और आज के वीडियो में टोटल ग्यारह मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पे हम चर्चा करेंगे जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में रहिए और देखिए, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannel पे दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF मिल जाएगी। और देखिए, जो लोग नए हैं वो चैनल को Subscribe कर लेंगे, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले वीडियो मेरे सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिलता रहे। और वीडियो को लाइक और शेयर तो आप कर ही देते हैं, आज भी कर देना आपको। देखिए, कम से कम तीन से चार लोगों को वीडियो डेली शेयर किया कीजिए ताकि और भी बच्चे इस सेशन से जुड़ सकें। आज का पहला प्रश्न हमारा है कि पाई दिवस, जिसको अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में भी जाना जाता है, ये कब मनाता है? तो देखिए, पाई दिवस या फिर गणित दिवस को जो है चौदह मार्च को हम मनाते हैं हर साल। देखिए, पाई का सिंबल कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है। और पाई का मान क्या होता है, बाईस बटे सात, ठीक है। तो ये तो हो गया पाई सिंबल के बारे में, इसी सिंबल की बात हो रही है। तो चौदह मार्च को ही पाई दिवस मनाता है और पाई दिवस को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में भी, यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स के रूप में भी जाना जाता है। और सबसे खास बात यह है कि जो आपका 2022 का इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स यानी कि अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस है, इसका विषय रखा गया है मैथमेटिक्स यूनिट्स। देखिए, 2020 में दुनिया ने 14 मार्च 2020 को अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया था। तब से ये हर साल मनाया जा रहा है 14 मार्च को ही। अगला प्रश्न है कि विश्व रोटरैक्ट दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? तो देखिए, विश्व रोटरैक्ट दिवस को हम 13 मार्च को हर साल मनाते हैं और 2022 के लिए इसका विषय है रोटरी मेकिंग अ डिफरेंस। और देखिए, इसके अलावा विश्व रोटरैक्ट सप्ताह जो है 11 से 11 मार्च 2022 से 18 मार्च 2022 तक जो है इस साल मनाया गया।
देखिए जो आपका रोटरैक्ट है इसका मतलब क्या है? देखिए रोटरैक्ट का अर्थ है क्रिया में घूमने वाला। रोटरी व्यवसाय और पेशेवर लोगों का एक संगठन है जो कि मानवीय सेवा प्रदान करने के लिए दुनिया भर में एकजुट होते हैं। और अगला प्रश्न हमारा कि हाल ही में कौन चिली के नए राष्ट्रपति बने? देखिए चिली देश में अभी एक बहुत ही युवा राष्ट्रपति बने हैं, छत्तीस साल उम्र केवल है और ये चिली के सबसे कम उम्र के भी जो है राष्ट्रपति हैं, ठीक है। और इनका नाम है गेब्रियल बोरिक फॉन्ट। तो गेब्रियल बोरिक फॉन्ट जो है ये चिली के नए राष्ट्रपति बने हैं और चिली के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं और क्रम से ये छत्तीसवें राष्ट्रपति भी हैं, यानी कि छत्तीस साल के हैं, छत्तीसवें राष्ट्रपति बने हैं, याद करना आसान है और सबसे युवा राष्ट्रपति भी हैं। देखिए अभी ये यू मतलब भारत की बात करें तो छत्तीस साल के युवा यहाँ पे जो है नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, टेट वगैरह की, ठीक है। तो खैर कंडीशंस होती हैं, इंसान जो है मजबूर हो जाता है। देखिए जो आपके गेब्रियल बोरिक फॉन्ट हैं ये चिली के राष्ट्रपति के पद पर सेबेस्टियन पिनेरा का स्थान लेंगे और जो आपके गेब्रियल बोरिक फॉन्ट हैं ये 2022 से 2026 तक की अवधि के लिए जो है राष्ट्रपति का पद संभालेंगे चिली में। अगला प्रश्न है कि भारत का पहला मेडिकल सिटी इंद्रायणी मेडिसिटी किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो देखिए भारत का जो पहला मेडिकल सिटी है यानी कि एक शहर बनाया जाएगा छोटा सा, जिसका नाम होगा इंद्रायणी मेडिसिटी। इसमें जो है हर तरीके का ट्रीटमेंट मिलेगा आपको, फिजियोथेरेपी मिलेगा, पैथोलॉजी मिलेगा, इसमें जो है मेडिकल ट्रीटमेंट की जितनी भी ब्रांचेज हैं जैसे आयुर्वेद से चिकित्सा या फिर एलोपैथ या फिर जो है होम्योपैथिक है, मतलब हर तरीके की चिकित्सा आपको मिलेगी इस इंद्रायणी मेडिसिटी में। हर बीमारी का इलाज होगा इस इंद्रायणी मेडिसिटी में। और ये कहाँ पे बन रहा है? महाराष्ट्र में। देखिए महाराष्ट्र की जो राज्य सरकार है इसने एक छत के नीचे सभी प्रकार के विशेष उपचार प्रदान करने के लिए महाराष्ट्र के पुणे में भारत का पहला चिकित्सा शहर इंद्रायणी मेडिसिटी स्थापित करने की घोषणा की है। और आपको बता दूं ये इंद्रायणी मेडिसिटी जो है ये महाराष्ट्र के पुणे के खेड़ तालुका में 300 एकड़ भूमि में स्थापित किया जा रहा है। और देखिए इस परियोजना में कुल 10,000 करोड़ रुपए से अधिक के निवेश को आकर्षित करने का अनुमान है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसे तीन साल की अवधि के लिए राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण यानी कि नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में अजय भूषण पांडे जी को राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। देखिए जो कैबिनेट की नियुक्ति समिति है इसने अजय भूषण पांडे को एन एफ आर ए यानी कि नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण की तारीख जो है तीन साल की अवधि के लिए या फिर पैंसठ साल की आयु के लिए जो है अपॉइंट किया है। यानी कि अगर ये पैंसठ साल के उम्र को पूरा कर लेते हैं पहले ही तो इनका कार्यकाल समाप्त हो जाएगा, नहीं तो ये तीन साल की अवधि के लिए अजय भूषण पांडे राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण के अध्यक्ष बने रहेंगे।
देखिए जो राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण है, यह है क्या चीज़? देखिए जो राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण है, यानी कि नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी है, ये ऑडिटिंग पेशे के लिए एक स्वतंत्र नियामक के रूप में कार्य करता है और इस निकाय के पास कंपनियों के वित्तीय विवरण की समीक्षा करने, स्पष्टीकरण मांगने और लेखांकन और लेखा परीक्षा मुद्दों के संबंध में अनियमितताओं की जाँच करने की शक्तियाँ हैं। और देखिए कंपनी अधिनियम 2013 के तहत परिकल्पित एनएफआरए की स्थापना को जो है कैबिनेट ने मई 2018 में मंजूरी दी थी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट पेश किया? तो देखिए अभी हाल ही में मध्य प्रदेश की राज्य सरकार ने पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट पेश किया है। देखिए मध्य प्रदेश की जो सरकार है इसने बाल बजट के लिए 220 योजनाओं के लिए कुल संतावन हज़ार आठ सौ तीन करोड़ रुपए आवंटित किए हैं, जिन्हें 18 वर्ष से कम आयु के जितने भी बच्चे होंगे उनके लिए शिक्षा सहित 17 विभागों के तहत लागू किया जाएगा। यानी कि बाल बजट कहाँ पेश किया गया है, याद रखना है मध्य प्रदेश में। और ये जो बाल बजट है ये किसके लिए है? 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए। इसके लिए कुछ फंड भी आवंटित किया गया है इस साल के बजट में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, और इसका टोटल अमाउंट है बजट का संतावन हज़ार आठ सौ तीन करोड़ रुपए, इसको याद रखिएगा। तो ये अमाउंट टोटल खर्चा होगा शिक्षा विभाग और सत्रह अन्य विभागों में जो है बच्चों की भलाई के लिए, ठीक है, वेलफेयर के लिए। अगला प्रश्न देखिए, आज मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ। यहाँ पे फोटो दिख रही है, फोटो किस व्यक्ति है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में मेरा बताइए। और ये फोटो है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री की, नाम इनका बताना है, मध्य प्रदेश की राजधानी बतानी है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में अमेरिका ने किस देश से सभी तेल और गैस आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो देखिए अमेरिका ने रूस से सभी तेल और गैस के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है। क्यों? क्योंकि देखिए रूस ने जो है क्या किया है, यूक्रेन पे हमला कर दिया है और इसी को लेकर जो है इसके यानी कि अमेरिका के दिमाग में जो है थोड़ा सा उथल पुथल मचा हुआ है। और देखिए रूस की बात करें तो रूस जो है इसकी कैपिटल मास्को है, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, करेंसी है रशियन रूबल। और देखिए रूस के जो प्रधानमंत्री का नाम है मिखाइल मिशुस्टिन, ठीक है। और आठवां प्रश्न है कि आईपीएल फ्रेंचाइजी जो आपकी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु है, इसने अभी हाल ही में किस क्रिकेटर को अपने टीम का नया कैप्टन बनाया है? तो देखिए अब रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के नए कैप्टन बन गए हैं फाफ डुप्लेसिस। सवाल ये उठता है कि फाफ डुप्लेसिस जो है ये किस देश के क्रिकेटर हैं? तो देखिए जो आपके फाफ डुप्लेसिस हैं ये दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेटर हैं और ये अब जो है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के जो है टीम की कप्तानी करेंगे। और ये इस पद पर यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के कैप्टन के पद पर विराट कोहली की जगह लेंगे। देखिए विराट कोहली की बात करें तो इन्होंने पिछले साल आईपीएल के दूसरे फेज से ठीक पहले कहा था कि वो अगले सीजन में आईपीएल में कप्तानी नहीं करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि टेस्ट क्रिकेट में कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़कर 28 गेंदों पर अर्धशतक लगाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो देखिए कपिल देव का रिकॉर्ड अभी हाल ही में ऋषभ पंत ने तोड़ दिया है। इन्होंने केवल 28 गेंदों पर 50 रन बना दिए हैं, यानी कि अर्धशतक पूरा कर लिया है। कपिल देव का रिकॉर्ड क्या था और कब बनाया था इन्होंने, ये भी मैं आपको बताऊँगा। अभी हम बात कर रहे हैं ऋषभ पंत की। देखिए, भारतीय क्रिकेटर ऋषभ पंत जो आपके हैं, इन्होंने भी हाल ही में बेंगलुरु में पिंक बॉल टेस्ट में भारत बनाम श्रीलंका के दौरान ये 28 गेंदों में 50 रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया, यानी कि अर्धशतक बनाने का रिकॉर्ड बनाया। देखिए, इसके पहले ये रिकॉर्ड कपिल देव के पास था। इन्होंने उन्नीस सौ बयासी में पाकिस्तान के कराची में, में जो है पाकिस्तान के खिलाफ खेलते हुए 30 गेंदों पर 50 रन यानी कि अर्धशतक बनाया था। तो इन्होंने 30 गेंदों पर बनाया था, लेकिन ऋषभ पंत ने केवल 28 गेंदों पर बनाकर जो है ये रिकॉर्ड कपिल देव का तोड़ दिया। अगला है कि रिलायंस रिटेल ने बिग बाजार की जगह अब किसे लॉन्च करने की घोषणा की है? तो देखिए, जो रिलायंस रिटेल कंपनी है ये अब जो है बिग बाजार की जगह क्या करेगी, स्मार्ट बाजार खोलेगी। यानी कि अब कहीं भी आपको बिग बाजार नहीं दिखेगा, उसकी जगह पर स्मार्ट बाजार दिखेगा। तो रिलायंस रिटेल का जो नया रिटेल स्टोर ब्रांड है ये अब स्मार्ट बाजार के नाम से जाना जाएगा, यानी कि अब जो है बिग बाजार की जगह स्मार्ट बाजार आपको दिखेगा। और ये उस ये नाम जो है जो आपका रिलायंस रिटेल है, ठीक है, तो इसने उन जगहों के लिए तय किया है जहां पर फ्यूचर ग्रुप का बिग बाजार आउटलेट का संचालन किया जाता था। अगला प्रश्न है कि हाल ही में पीएम मोदी ने किस स्थान पर खेल महाकुंभ के ग्यारहवें संस्करण की शुरुआत की? तो देखिए, ये प्लेस आपका आ रहा अहमदाबाद। अहमदाबाद कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है, ठीक है। तो गुजरात के अहमदाबाद में खेल महाकुंभ के ग्यारहवें संस्करण का उद्घाटन पीएम मोदी ने किया है। देखिए, खेल महाकुंभ की बात करें तो ये इस साल इसका ग्यारहवां संस्करण है जो कि आयोजित हो रहा है गुजरात के अहमदाबाद के सरदार पटेल स्टेडियम में। और इस खेल महाकुंभ की शुरुआत पीएम मोदी ने 2010 में की थी, जब ये गुजरात के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। तो खेल महाकुंभ का जो आयोजन है ये 2010 में 16 खेलों और 13 लाख प्रतिभागियों के साथ शुरू हुआ था। और खेल महाकुंभ 2019 में 36 सामान्य खेल और 26 पैरा स्पोर्ट तक जो है इसको बढ़ा दिया गया था। देखिए, दो हज़ार मतलब उन्नीस के बाद जितने भी मतलब ये खेल महाकुंभ हुए, कोरोना कारण को जो है कुछ कैंसिल कर दिए गए और इस साल जो आयोजन हो रहा है ये जो है इसका ग्यारहवां संस्करण होगा, ठीक है। तो ये थे आपके आज के सभी धमाकेदार प्रश्न। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। देखिए, आज के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न है कि मार्च 2022 में सामाजिक सुरक्षा सेवाओं के माध्यम से गरीब और कमजोर समूह की मदद करने के लिए विश्व बैंक द्वारा किस राज्य को अभी हाल ही में 125 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण की पेशकश की गई है, बताइए। देखिए, आप जो है रिवीजन का एक आदत बनाइए। जो आज प्रश्न मैं ये क्वेश्चन अपडेट पूछता हूँ, ये पिछले दिन के प्रश्न होते हैं। अगर आप पिछले दिन का प्रश्न देख लेते हैं, पिछले दिन की वीडियो को देख लेते हैं, तो आपका पूरा का पूरा ये जो एक तरीके से कहा जाए Current Affairs का सेक्शन है, ये रिवाइज होते चलेगा और एग्जाम के समय बर्डन नहीं बनेगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा ड्रोन और ड्रोन घटकों के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड इन, इंसेंटिव यानी कि पीएलआई योजना की घोषणा की गई, बताइए।
और तीसरा प्रश्न कि हाल ही में किस स्थान पर पूसा कृषि विज्ञान मेला 2022 का आयोजन किया गया, बताइए। चौथा कि हाल ही में नेचर क्लाइमेट चेंज जर्नल में प्रकाशित अध्ययन के अनुसार अमेजन वर्षावन का कितने प्रतिशत हिस्सा विनाश की कगार पर पहुँच गया, बताइए। पांचवा कि हाल ही में किस स्थान पर 10 से 15 मार्च 2022 तक साहित्य अकादमी का साहित्य उत्सव, जिसे साहित्योत्सव के रूप में जाना जाता है, आयोजित किया गया था, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। का पहला प्रश्न था कि कोलगेट पामोलिव इंडिया लिमिटेड की नई सीईओ और एमडी कौन बनी? तो देखिए इनका नाम है प्रभा नरसिम्हन। और दूसरा था, हाल ही में किसने role of labour in India development नामक पुस्तक लॉन्च की? तो देखिए इनका नाम है भूपेंद्र यादव। और तीसरा था कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री चाय श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना शुरू की है? तो देखिए ये राज्य है त्रिपुरा। चौथा था कि वी डैम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 में भारत किस स्थान पर है? तो देखिए भारत जो है तिरानवे स्थान पर है। और अगला था कि भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो देखिए इनका नाम है देवाशीष पांडा। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। इसको जरूर शेयर कर दीजिएगा, कम से कम तीन से चार लोगों को, ज़्यादा नहीं शेयर करना है, और ज़्यादा करना चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर कल कल के करंट के साथ। जय हिंद, जय भारत।